बीस साल बाद सर्वफित्र मोक्श मावस्या और श्रणीस्चरी अमावस्या एक ही दिन थे थी ऐसे में लाखों कि संख्या में श्रधालू उजयन पहुचे और शिप्रा नदी के विबिन्ध घाटों पर अस्लान किया हाला कि नदी का जल इस्तर जादा होने से श्रधालू को फवारों में स्ञान कराया गया उजयन शिप्रा नदी के त्रिवेणी घाट पर आज श्रधालू का सैलाब दिखाई दिया दिरसल आशनिशरीय मावस्या और सर्वपित्र मोख्ष मावस्या एक साथ होने पर देर रास्ते ही दूर दूर से आये श्रधालू शिप्रा नदी में स्नान कर पुर्णी लाप कमाते नजर आए सुबह से ही लंबी लंबी लाइनों में लगकर इस्नान कर शनी मंदिर के दर्शन कर भक्त निहाल हो गए इस मौके पर बड़ी संख्या में श्रधालू ने दान पुर्ण किया बड़ी संख्या में श्रधालू आज नहान के लिए आये थे साथ ही अपने अपने जूते चपल भी दान के रूप में छोड़ गए हाला कि परंपरा है कि नदी में ही इस्नान किया जाए लेकिन बारिश अधिक होने के चलते श्रद्धालू को फवारों के द्वारा ही इस्नान कराया गया ताकि नदी के बहाओ होने के कारण जन्हानी न हूँ 20 सालों बाद सर्वपित्र मोखशमा्मसिया और शनिश्रया मावसिया पर देश के कोने-कोने से श्रत हालू उज्जैन के इस प्राचिन शनी मंदिल में दर्शन के लिए उम्रते दिखाई दिये। उज जायन के राजा विक्रमाधित्य ने त्रविन में इस मंदिर के स्थापना की थी। यह देश का पहला ऐसा मंदिर जहां शियों के रूप में शनी की पूझा की जाती है और लोग मनों कामना कर शनिक्रपा पाने के लिए तेल चड़ाते हैं लोगों ने राद 12 बजे के बाद से ही फवारों में नहाना शुरू कर दिया था लेकिन मुख्य नहान सुभर सुर्योदय के बाद अमावस्या पुर्वकाल में ही किया गया प्रशासा ने राद स से ही उमरती भीर को देखते हुए अधिकारियों की ज्यूटी लगा दी थी सिसीचीवी कैमरे की मदद से निगरानी की जा रही थी